तो भाइयों मुझे मेरे मोबाइल फ़ोन में एक प्रॉब्लम देखने को मिल रही थी और प्रॉब्लम क्या थी कि यहाँ पर मुझे यदि कोई कॉल करता था तो भाइयों वो मेरे पास उसकी कॉल ही नहीं आती थी। मतलब कि जैसे ही मतलब मेरा कोई फ्रेंड या कोई रिलेटिव मुझे कॉल करता है तो भाइयों उसकी कॉल मेरे पास नहीं आती है। उसको बताता है कि मतलब कि हमने उसका नंबर ब्लॉक किया हुआ है, जबकि मैंने उसका number block नहीं किया हुआ है। तो आखिरकार इस प्रॉब्लम को मैंने किस तरीके से सॉल्व किया, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि इस वाले नंबर को मैंने ब्लॉक भी नहीं किया हुआ है। लेकिन भाइयों जब भी मतलब कि ये मेरा फ्रेंड मेरे पास जब कॉल करता है तो भाइयों उसको मेरा नंबर मतलब बिजी बताता है एंड कट जाता है, मतलब कि कॉल ही नहीं कर पाता है। लेकिन मैंने इस प्रॉब्लम को फिक्स कर लिया हुआ है। आखिरकार आप भी इस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व करोगे, यदि आपके भी मोबाइल फ़ोन में ऐसी प्रॉब्लम आ रही है, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो बहुत ही ज़्यादा छोटी एंड आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट और आपको बताते हैं कि आखिरकार आप इस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व करोगे। तो भाइयों सिंपली आपको सबसे फर्स्ट नंबर पर करना क्या है, आपको यहाँ पर आपने मोबाइल फ़ोन के डायलर को ओपन कर लेना है। जैसे कि भाइयों मैंने यहाँ पर डायलर को ओपन किया, सिंपली यहाँ पर आपको इस रिसेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो, अब सिंपली यहाँ पर जो भी मतलब पर्सन आपको कॉल करते हैं, जैसे कि मेरा ए फ्रेंड मुझे कॉल करता है एंड भाइयों इसके जब मतलब कॉल करता है तो मेरे पास कॉल ही नहीं आता है एंड कट जाता है। तो सिंपली आपको इसकी इस वाली प्रोफाइल पर क्लिक कर देना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर इस प्रोफाइल पर क्लिक किया, प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद सिंपली आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा divert to voice mail, simply आपको इस पर एक बार क्लिक करना है। तो यहाँ पर लिखकर आ जाएगा don't divert route to voice mail. तो सिंपली आपको इस पर फिर से एक बार क्लिक कर देना है। मतलब कि यहाँ पर आपको एक बार क्लिक करना है डाइवर्ट टू वॉइस मेल, और जैसे ही डाइवर्ट टू वॉइस मेल लिखकर मतलब कि यहाँ पर ये फिर दोबारा आ जाता है don't route to voice mail, तो सिंपली आपको फिर से इस पर क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से जैसे ही आप करोगे, उसके बाद जब आपका फ्रेंड कॉल करेगा तो भाइयों उस नंबर पर आपको प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। यदि भाइयों कोई दूसरा फ्रेंड आपको कॉल करता है एंड उसको भी सेम इसी तरीके की प्रॉब्लम देखने को मिलती है, तो भाइयों आपको उसकी भी मतलब कि इस तरीके से प्रोफाइल पर क्लिक करना है। यहाँ पर आकर प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पर उसके में भी यहाँ पर आपको एक बार डाइवर्ट टू वॉइस मेल पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर से आपको यहाँ पर don't route to voice mail पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो भाइयों आप जब कॉल करेगा तो मतलब कि उसका number block नहीं बताएगा। तो इस तरीके से आप भी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। ये भाइयों प्रॉब्लम ज़्यादातर लोगों को देखने को मिल रही है, तभी मैं मुझे भी देखने को मिल रही थी, मैंने इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया, तभी मैं वीडियो बना के आपको भी बता रहा हूँ। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एंड भाई यदि आपको कोई भी क्वेश्चन होता है तो आप मुझे INSTAGRAM पर बता सकते हो। मेरा INSTAGRAM USER NAME है rahultechtips01। एंड भाइयों इस वीडियो को लाइक कर देना। तो यार तब तक के लिए बाय।